जय हिंद दोस्तों, कैसे हो आप सब? मैं उम्मीद करता हूं कि सभी लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, फिट फाइन होंगे। देखिए, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि आपके ऊपर यदि FIR है तो आपको नौकरी कैसे मिलेगी, क्योंकि बहुत ज़्यादा इस तरह के क्वेश्चन क्यूरी आते हैं आप लोगों की, सर मेरे ऊपर FIR हो गया है, ये धारा लग गया है, यहाँ से चालान कट गया है, तो मैं नौकरी, सरकारी नौकरी कैसे ले सकता हूँ, private naukri कैसे ले सकता हूँ। तो आज इस वीडियो में जो है आपका सारा डाउट क्लियर हो जाएगा। हम फॉर्म भरने से लेकर और आपके Joining के प्रोसेस तक बताएंगे कि यदि आपके ऊपर FIR है तो आपको किस तरह से काम करना है। आपका लगभग सारा डाउट इसमें क्लियर हो जाएगा। तो वीडियो जो होगा काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। जो भी चैनल पे नए होंगे चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाएंगे। वीडियो को जो है आप लोगों को पूरा देखना है, तभी आपको समझ में आएगा। देखिए, यदि आपके ऊपर FIR है तो आप किसी भी Govt job के लिए फॉर्म अप्लाई करते हैं तो उस समय जो है आपको उस फॉर्म में मेंशन करना होता है कि हाँ हमारे ऊपर FIR है। इस तरह का कॉलम आपको फॉर्म भरते समय देखने को मिलेगा। जैसे कि आपको एक कॉलम देखने को मिलता है कि आप जो है सरकारी Job करते हैं तो उनके लिए कॉलम होता है कि आप सरकारी Job करते हैं तो उसमें हाँ यस नो करना पड़ता है। उसी तरह से एक कॉलम इस तरह का भी देखने को मिलेगा। यदि फॉर्म में आपको नहीं देखने को मिलता है तो आपको जो है Police verification के समय जो है ये चीज मेंशन करना होता है। तो आपको कहाँ कहाँ मेंशन करना होता है, या तो आपको फॉर्म भरते समय किसी किसी फॉर्म में आपको देखने को मिल जाएगा कि आपके ऊपर FIR है तो वहां पे मेंशन करना पड़ता है कि हाँ मेरे ऊपर FIR है, या कभी कि फ्यूचर में पास्ट में कभी हुआ था FIR हुआ था, ठीक है। इस तरह की चीजें आपको मेंशन करना पड़ता है। फिर उसके बाद से एक आपको प्रोसेस देखने को मिलता है Police verification के टाइम, जैसे कि आपका डीवी हो जाता है, डॉक्यूमेंट Verification हो जाता है, तो उसी में एक Police verification देखने को मिलता है जो आपके कैरेक्टर से रिगार्डिंग Verification होता है। तो उस समय जो है आपको मेंशन करना पड़ता है कि हाँ हमारे ऊपर जो है FIR है या FIR था, मतलब जो भी अगर आपके ऊपर कोई भी किसी भी प्रकार का case उस हुआ है तो आपको जो है वहां पे मेंशन करना होता है। और वही जो है जिस जो चीज आप मेंशन करते हैं एक लेटर के माध्यम से आप उसमें मेंशन करते हैं, पॉइंट आपको उसमें देखने को मिलेगा। तो जिस तरह का आपका case का अपडेट है, जिस तरह से आपके ऊपर FIR है, उसको मेंशन करते हैं। और वही लेटर जो है आपके थाना में आता है, आपके नजदीकी थाना में आता है, जो आपका पर्सनल नजदीकी थाना है, जो आपने अपने एड्रेस में फिल किया है उस थाना पे आता है। और आपके थाना पे ही जो है आपका Police verification होता है। मतलब आपके थाना के जो इंचार्ज होंगे, जो प्रभारी होंगे, वहीं आपके Police verification का प्रोसेस प्रोसीड करते हैं। और जैसे आप उस पर मेंशन करे रहिएगा उस हिसाब से जो है वो आपका फाइल ढूंढते हैं, चेक करते हैं और फिर जो है लिख पढ़ के भेजते हैं कि हाँ अगर आपके ऊपर FIR है, चल रहा है तो उसका भी अपडेट लिख के भेजेंगे, सुलह हो गया है उसका भी अपडेट लिख के भेजेंगे, कंप्रोमाइज हो गया है तो उसका अपडेट लिख के भेजेंगे, case खत्म हो गया है तो उसका अपडेट लिख के भेजेंगे, यदि जज के द्वारा आपको बरी कर दिया गया है तो उसका भी अपडेट लिख के वो भेजेंगे। और वे जो प्रभारी जो भी चीज लिख के भेजेंगे उस लेटर के माध्यम से, वो आपके डिपार्टमेंट में जाएगा, तो वहां पे उसको वेरीफाई किया जाएगा और फिर जो है वो सेटिस्फाई हो जाएंगे तो आपको नौकरी के लिए Joining लेटर दे देंगे। तो मैं उम्मीद करता हूं कि ये प्रोसेस आप लोग समझ गए होंगे, फॉर्म भरने से लेकर और Joining तक कब कब जो है आपका Police verification का जिक्र करना होता है, ठीक।
अब देखिए एक चीज समझिए कि जो Police verification होता है या तो आपका करेक्टर का Verification करता है, लेकिन यदि कोई भी Govt Job की आप तैयारी कर रहे हो, आपको लेना है, तो ये टोटली डिपेंड करता है उसी डिपार्टमेंट में कि यदि आपके ऊपर FIR है तो वो आपको Job दे रहा कि नहीं। कितना भी छोटा धारा हो, एक सौ सैंतालीस, एक सौ छियालीस आईपीसी, ये छोटा से छोटा धारा अगर आपके ऊपर लगा हुआ है, अगर इस तरह की भी धारा है तो वो चाहेगा तो देगा आपको नौकरी, नहीं चाहेगा तो नहीं देगा। इसलिए आप एडमिनिस्ट्रेटिव डिपार्टमेंट की मैं बात करूं, जैसे कि police, military, army, air force, navy, अगर इन सब क्षेत्रों में आप जा रहे हैं तो यहाँ पे और स्ट्रिक्टली जो है आपका करेक्टर का Verification किया जाता है। तो छोटा से छोटा धारा भी जो है आपके नौकरी को ज्वाइन करने में मुसीबत खड़ी कर सकती है, ठीक है। तो ये कहा नहीं जा सकता कि हमारे ऊपर ये धारा है तो हमको नौकरी मिल जाएगी, नहीं, उनके ऊपर डिपेंड करता है आपको नौकरी दे रहे हैं या नहीं दे रहे हैं। अभी एक एमपी कोर्ट में जो है एक case आया था जिसमें जो है रेडियो ऑपरेटर जो है कांस्टेबल था, उसको Joining लेटर मिल गया था, लेकिन उसको जो है ज्वाइन नहीं कराया गया। मात्र एक छोटी सी उसके ऊपर case थी और धारा का मैं मेंशन करना चाहूंगा, उसके ऊपर धारा थी एक सौ सैंतालीस, एक सौ अड़तालीस, एक सौ उनचास, तीन सौ तेईस, दो सौ चौरानवे, पाँच सौ छह बी, चार सौ सैंतालीस आईपीसी की धारा लगी हुई थी और उसका case जो था compromise में था, फिर भी जो है उसको नौकरी नहीं दिया गया Joining लेटर मिलने के बाद।
The post of constable, Your Lordship. Post of Constable. हाँ। And suit the
कंडीशन देखने को मिल जाता है। और जो है वो पुलिस विभाग में रेडियो ऑपरेटर में जा रहा था कांस्टेबल पद पे। तो कुछ भी कहा नहीं जा सकता है, आपके वो टोटली डिपार्टमेंट के ऊपर डिपेंड करता है। कहीं कहीं पे आपको नौकरी दे दी जाती है, लेकिन स्पेशली अगर आप एडमिनिस्ट्रेटिव डिपार्टमेंट में जा रहे हो तो वहाँ पे मुश्किल हो जाता है आपको नौकरी लेना। ये अपराध की श्रेणी जो होती है दो तरह की होती है, संज्ञेय अपराध, असंज्ञेय अपराध, ठीक है। तो जो संज्ञेय अपराध के श्रेणी में जो किए रहते हैं, जैसे कि तीन सौ दो, तीन सौ सात, तीन सौ छिहत्तर, इस तरह की आपके धारा, आपके ऊपर धारा लगी हुई है, तो ये संज्ञेय अपराध की श्रेणी में आता है। तो इन लोगों को जो है मुश्किलें हैं नौकरी मिलना, ठीक है। बाकी जो असंज्ञेय अपराध किए रहते हैं, जो नॉर्मली रहते हैं, उनको जो है जनरली नौकरी दे दिया जाता है, कुछ बॉन्ड के माध्यम से, कुछ सिग्नेचर मुहर करवा के, कुछ मतलब कागजी कार्रवाई करवा के आपको जो है नौकरी दे दिया जाता है। अब कोशिश किया जाता है कि आपके ऊपर यदि छोटा धारा है, अगर आप असंज्ञेय अपराध किए हैं तो आपको जो है नौकरी दे दिया जाए, लेकिन टोटली ये डिपेंड करता है उसी डिपार्टमेंट पे, क्योंकि हर डिपार्टमेंट का अपना नियम कानून, टर्म एंड कंडीशन होते हैं। यदि उसको आप फील करते हैं, उस नियम कानून को फील करते हैं तो आपको नौकरी मिलेगी, नहीं फील करते हैं तो टोटली डिपेंड करता है उसके ऊपर, उसके अधिकारी के ऊपर। तो नहीं देता है तो आप कहीं भी जाइए, हाई कोर्ट जाइए, सुप्रीम कोर्ट जाइए, वहां पर जाइएगा, हर विभाग का अपना नियम कानून होता है तो वो अपना बताएगा, फिर आपको जो है कम चांस होता है नौकरी मिलने का। फिर अगर यदि, यदि आप case वगैरह जीत जाते हैं तो आपको नौकरी मिलने का चांस बन जाता है। कुछ लोग कमेंट करते हैं कि सर हमारे ऊपर झूठा case हो गया है तो क्या हमको नौकरी मिलेगी? तो देखिए, झूठा case हुआ हो या सच case हुआ हो, यदि झूठा case हुआ हो तो जब आपके ऊपर FIR लिखा जाता है उसी समय जाके थाना में कंप्लेन करो आपकी जो है हमारे ऊपर ये FIR झूठा लिखा जा रहा है। एक चीज समझिए, यदि आपका case लिखा गया और case लिखने के बाद से जो है उसका चार्जशीट तैयार करके और ट्रायल के लिए जो है कोर्ट कचहरी में भेज दिया गया, तो फिर जो है वो आपका मामला टफ हो जाता है। लेकिन वही है, जब तक आपका चार्जशीट तैयार नहीं हुआ है, देखिए चार्जशीट में होता क्या है कि जैसे कि आप जो भी चीज़ लिखवाए हुए हैं, जैसे कोई कोई केस लिखवाने जाता है तो लिखवाता है तो अपना सारा प्रॉब्लम बताता है कि हाँ ऐसे ऐसे हुआ था, ठीक है। तो आप जो है केस लिखवाते हैं उसी समय जो है आप पूरा अपना प्रॉब्लम बताते हैं, जो आपका लिखने वाला अधिकारी होता है, पुलिस का अधिकारी लिखता है। लेकिन जब वो घटना प्लेस पे जाके उसको इन्वेस्टिगेट करता है, देखता है, तो उसमें देखता है कि आपने कितना जो है एक्स्ट्रा धारा बताया है या कम धारा बताया है, इस तरह की चीज़ें वो देखता है। यदि एक्स्ट्रा धारा होगा तो उसको काट देगा, कम धारा होगा तो बढ़ा देगा, ठीक है। इस तरह की चीज़ें वो देखता है और देखकर चार्जशीट बनाता है। चार्जशीट बनाने के बाद से जो है आगे जो है वो न्यायालय का मामला हो जाता है, कोर्ट कचहरी में चला जाता है, फिर वो ट्रायल में आ जाता है। तो ट्रायल में आने के बाद से जो है हर चीज़ें टफ हो जाती है। तो वही है कि जब तक आपका चार्जशीट वगैरह तैयार नहीं हुआ है तब तक अगर आपके ऊपर झूठा केस होता है या जिस तरह का केस होता है, अगर आपका गलती से कोई नाम इंक्लूड कर दिया है तो वहाँ से जाके जो है आप बातचीत करके और वहाँ पे अपना सच्चाई बता के थोड़ा सा भाग दौड़ करके अगर आप वहाँ पे बातचीत कर लेते हैं तो आपका जो है वहाँ से नाम हट जाता है। तो फिर कहीं एक्सप्लेन करने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि आपका जो आपके ऊपर FIR नहीं हुआ। लेकिन यदि वहीं से मामला जो है आप आगे बढ़ जाता है, ट्रायल के लिए चला जाता है, तो फिर जो है मामला बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है और आपको जो है हर कंडीशन को फेस करना पड़ेगा, ठीक है। तो दो कंडीशन मैं आपको बताना चाहूँगा कि कब कब आपको नौकरी मिल सकती है, पॉसिबिलिटी रहती है। जैसे कि आपका केस कंप्रोमाइज हो गया हो, तो केस कंप्रोमाइज हो जाता है तो उस कंडीशन में कोई कोई नौकरी दे देता है, कोई कोई नहीं देता है। जैसे कि आप जो है किसी से मारपीट झगड़ा कर दिए, हाफ मर्डर का आपके ऊपर जो है चार्ज लगा हुआ है और वहां पे जो है आप केस कंप्रोमाइज कर लेते हैं, तो उस स्थिति में क्या आपको नौकरी मिलेगी? बिल्कुल नहीं मिलेगी यार। कंप्रोमाइज कर लिए लेकिन आप तो चोरी किए हो, एक हीनियस क्राइम तो किए हो ना, आप हाफ मर्डर किए हो या चोरी किए हो, तो उस तरह का जो है आप क्राइम किए हो और कंप्रोमाइज कर लिए, तो क्या आपको वहां नौकरी मिलेगी? बिल्कुल नहीं मिलेगी यार। वो डिपेंड करता है आपके डिपार्टमेंट पे और डिपार्टमेंट बिल्कुल आपका नौकरी नहीं देगा इस तरह की चीजें में। बहुत लोग कमेंट करते हैं कि सर हमारा केस कंप्रोमाइज हो गया, तो वो भी डिपेंड करता है आपके धारा पे। अगर आपका धारा स्ट्रांग है और स्पेशली जो संज्ञेय अपराध में आपका धारा है तो वहां पर नौकरी मिलना मुश्किल हो जाता है कंप्रोमाइज के बाद भी। लेकिन मोस्टली केसेस में जो है कंप्रोमाइज के बाद आपको नौकरी दे दिया जाता है, ठीक। बहुत सारे ऐसे लोग कमेंट करते हैं कि सर हमारे ऊपर केस हुआ था और केस जो है सुलह हो गया, मतलब हमको जज के द्वारा जो है बरी कर दिया गया है। तो यदि आप बरी हो गए, मतलब कि आप दोष मुक्त हो गए, तो आपको नौकरी बिल्कुल मिलेगी, कोई दिक्कत नहीं। आपके ऊपर केस हुआ था और जो है आप उसमें दोष मुक्त हो गए तो आपको नौकरी बिल्कुल मिलेगी। लेकिन वही है कि दोष मुक्त नहीं हुए हैं तो आपको नौकरी नहीं मिलेगी, ठीक है। केस आपका रनिंग में है तो भी आपको नौकरी नहीं मिलेगी। तो कंडीशन में जो है डिपेंड करता है आपके डिपार्टमेंट पर कि आपका डिपार्टमेंट आपको नौकरी दे रहा है कि नहीं। कुछ लोगों को जो है केस चल भी रहा होता है तब भी नौकरी मिल जाता है, लेकिन ऐसे केसेस बहुत कम देखने को मिलते हैं। तो तीन चार कंडीशन होते हैं, आपका कंप्रोमाइज में जो है नौकरी मिलने का चांस रहता है, नहीं भी रहता है। अगर आपका केस खत्म हो गया, आपको बरी कर दिया गया, दोष मुक्त कर दिया गया, तो आपको बिल्कुल नौकरी मिल जाएगी, ठीक है। उसके बाद से जो है अगर आपके ऊपर केस चल रहा है तो आपको नौकरी नहीं मिलेगी। अगर आप हीनियस क्राइम किए हो, संज्ञेय अपराध किए हो, तो आपको जो है नौकरी मिलना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो इस तरह की चीज़ें आपको देखने को मिलती है।
तो इस बात को आप लोग गहराई से समझिए, यदि आपको सरकारी नौकरी लेना है तो भाई आपको इन सब चीज़ों से बच के रहना पड़ेगा, झगड़ा झंझट से बिल्कुल बच के रहना पड़ेगा। अगर आपके ऊपर FIR हो जाता है, चाहे झूठा हो चाहे सच्चा हो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, आपको नौकरी मिलने में प्रॉब्लम आ सकती है, ठीक है, और बहुत सारे कंडीशन को फेस करना पड़ सकता है। लेकिन वही है कि अगर आपके ऊपर कोई FIR नहीं है तो आपका कैरेक्टर नीट एंड क्लीन है, फिर कोई दिक्कत नहीं होगा। तो, तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग समझ गए होंगे। आपका बहुत सारा क्वेश्चन क्यूरी भी भर भर के आता है, लेकिन जो सच्चाई है वो है, उसको क्या किया जा सकता है। तो आपको घबराना नहीं है। अगर आपके ऊपर FIR भी है तो आप जो है नौकरी की तैयारी कर रहे हो तो करो। एडमिनिस्ट्रेटिव डिपार्टमेंट में जाओगे तो थोड़ा सा आपको कंडीशन टफ देखने को मिल सकता है। बाकी नॉर्मल डिपार्टमेंट में जाते हो, सिविलियन Job करते हो, तो वहाँ पे जो है आपको बहुत ज़्यादा वरीयता मिलता है, बहुत ज़्यादा आपको ये चीज़ें देखने को, सहूलियत देखने को मिलती है, तो वहाँ पे कम आपको प्रॉब्लम होगा। लेकिन एडमिनिस्ट्रेटिव डिपार्टमेंट में जाते हो तो आपका कैरेक्टर का भी Verification जो है बहुत बढ़िया से किया जाता है, तो इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है, ठीक है। इसके अलावा भी अगर आपके दिमाग में कोई क्वेश्चन क्यूरी चल रहा होगा और किसी टॉपिक पे वीडियो चाहते हैं, कोई भी आपका क्वेश्चन क्यूरी है तो, तो कमेंट बॉक्स में आप साझा कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, फिर मिलते हैं अगले कोई नेक्स्ट अपडेट में। जय हिंद, वंदे मातरम।